हैलो friends, मैं हूं Sonam, Cook With Sonam में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ये स्ट्रीट स्टाइल sandwich की रेसिपी लेकर आई हूं, जिसको कि बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसकी चटनी बनाई है। इसके लिए मैंने हरा धनिया लिया है, इसको मिक्सचर जार में डाल लिया है और दो से तीन लहसुन की कलियाँ ली हैं और ये एक कटोरी फिटा हुआ दही लिया है, छोटी कटोरी है बिल्कुल, और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और इसको मैं पीस लूँगी। पीस के इसकी चटनी तैयार कर लूँगी। ये देखिए चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। तो अब मैं इसका मसाला बना लेती हूँ, जो हम लोग sandwich में मसाला लगाएंगे वो। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच अमचूर पाउडर लिया है और आधा चम्मच पाव भाजी मसाला, इनको अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये हमारा sandwich का जो मसाला है वो रेडी हो चुका है। तो अब बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पर मैंने ब्रेड ले ली है, ब्रेड ले ली है, दो स्लाइसेस लिए हैं। इसमें हम ये मेल्टेड बटर लगा देंगे। इस तरह से अप्लाई कर रही हूँ। ये दोनों ही ब्रेड के स्लाइसेस पे ये बटर लगाया है मैंने। और अब जो हमने चटनी बनाकर रेडी की है ना, उसको इस पे अप्लाई करेंगे। देखिए स्ट्रीट में ऐसे ही बना के देते हैं फ्रेंड्स। तो एक बार आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही टेस्टी बनके और बहुत ही झटपट बनके रेडी हुई थी। तो इस तरह से पूरी ब्रेड पे जो है वो चटनी स्प्रेड कर देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियां हैं जो कि पहले से ही स्लाइसेस कट करके रखी थी। आलू उबला हुआ है और इस तरह से ब्रेड पे अप्लाई करेंगे। पूरी एक लेयर आलू की इस तरह से लगा लेंगे। आपको आलू नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह पे कोई और वेजिटेबल ले सकते हैं लाइक कैरेट, बीटरूट। और इस तरह से मैं टोमेटो भी दूसरे स्लाइसेस पे, जो दूसरी स्लाइस है ब्रेड की, उस पर टोमेटो अप्लाई कर रही हूँ। और मैं इसके ऊपर से जो ये हमने sandwich मसाला बनाया है ना, इसको स्प्रिंकल कर रही हूँ। और इसके ऊपर मैं एक लेयर ऑनियन की भी लगा दूँगी इस तरह से। आपको अगर चीज़ पसंद है तो आप चीज़ भी लगा सकते हैं, मैंने नहीं लगाया है। और इस तरह से इसको उठा के बहुत ही आराम से इस पे इसको बंद कर देंगे। अब इस पे दोनों साइड से जो बटर ब्रेड है ना, इस पे बटर अप्लाई कर देंगे।
ताकि जो हमारी इस तरह से ब्रेड में बटर अप्लाई कर देंगे, ताकि जब sandwich को हम सेकेंगे ना तो वो अच्छी क्रिस्पी सिकेगी। और ये sandwich मेकर है जो टोस्ट करेंगे इसमें हम ब्रेड को अपनी sandwich को। और इस तरह एक तरफ़ से लगा के मैंने बटर को रख दिया है इस पर और दूसरी तरफ़ से इस तरह से लगा लेंगे। ये बहुत ही आसानी से लग जाता है अगर बटर आपका मेल्टेड होता है तो। मैंने यहाँ पर पहले ही मेल्ट कर बाहर निकाल के रख दिया था फ्रिज से तो वो मेल्ट हो चुका है। अब इसको लॉक कर लेंगे और गैस पे रख के इसको एकदम स्लो टू मीडियम फ्लेम रखेंगे। फ्लेम को हाई नहीं करेंगे, नहीं तो हमारी sandwich जो है वो जल जाएगी। एक तरफ़ से सिकने के बाद दूसरी तरफ़ पलट के रख देंगे तो दूसरी तरफ़ भी सिक जाएगी। तो अब इसको ओपन करके देख लेते हैं sandwich हमारी रेडी हुई है कि नहीं। ये देखिए कितनी अच्छी सिकी है। मैं आपको इसका जो क्रिस्प है वो सुनवाती हूँ। ये ये देखिए बहुत ही अच्छी सिक के रेडी हुई थी। अब इसको मनपसंद शेप में आप कट कर लेंगे। मैंने तो यहाँ पर चौकोर शेप में कट किया है। ये खाने में फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी थी, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपको दूसरे तरीके से भी इसको सेक के दिखा देती हूँ। आप इसको तवा या पैन पे भी सेक सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक तवा ले लिया, उसमें मैंने बटर डाल दिया है। बटर डालने के बाद मैंने इसमें sandwich रख दी है इस तरह से हाथ से दबाते हुए। एक तरफ से गोल्डन ब्राउन होने के बाद दूसरे साइड पलट के रख दिया है। इसी तरह से दोनों साइड देखिए कितनी अच्छी सिकी है। और दूसरी साइड सिक जाएगी तो इसको तवे से हटा लेंगे और sandwich हमारी रेडी हो जाएगी। तो एक बार आप भी इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.